Concept of Availability. In this module, we will discuss the rules for the available names and valid name. हमने ये कहा था कि अगर एक नाम तमाम जो criteria International Code for Zoological Nomenclature के मुताबिक दिए गए हैं उनको फॉलो करते हुए रखा गया हो तो वो एक वैलिड नेम है। हमने ये भी डिस्कस किया था कि जो आर्टिकल 13A है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आर्टिकल 13A को फॉलो ना किया गया हो तो ऐसा नाम वैलिड नाम नहीं कहलाता। फॉर एग्जाम्पल, अगर एक नाम पब्लिश कर दिया गया हो लेकिन वो तमाम जो कंडीशंस थी उनको सेटिस्फाई ना करता हो तो ऐसा नाम नोमन न्यूडम कहलाता है। ख़ास तौर पर जो आर्टिकल 12 से 16 है International Code for Zoological Nomenclature के अंदर, अगर ये जो आर्टिकल्स हैं इनको फॉलो नहीं किया जा रहा, नाम जो है इन कंडीशंस के ऊपर पूरा नहीं उतरता, तो ये नोमन नोडम कहलाएगा। और जो नोमन नोडम है इसकी ज़ूलॉजिकल नोमेनक्लेचर के अंदर कोई स्टैंडिंग नहीं है। इसको अगर पहले रख भी दिया गया हो, उसका प्रॉपर साइंटिफिक नेम हो, लेकिन क्योंकि ये क्राइटेरिया भी पूरा नहीं उतर रहा, इस वजह से बाद में इसको रिजेक्ट कर दिया जाता है। अब ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है कि जब मुख्तलिफ ऑथर्स अपने रिसर्च आर्टिकल्स, ख़ास तौर पर जिसके अंदर वो नई स्पीशीज डिस्क्राइब करते हैं, जब किसी जर्नल को सबमिट करते हैं तो उसका जो एडिटर है, अगर International Code for Zoological Nomenclature जो है उसके मुतालिक उसके पास कंप्लीट इंफॉर्मेशन है, उसकी कंप्लीट अंडरस्टैंडिंग है, तो फिर अनअवेलेबल नेम जो है उनको पब्लिश नहीं किया जा सकता। इसके लिए ज़रूरी है कि जो एडिटर्स हैं उनके पास तमाम रूल्स मौजूद हों और उनकी कंप्लीट अंडरस्टैंडिंग हो, और ख़ास तौर पर जब किसी भी स्पीशीज़ के लिए कोई नाम दिया जाए तो वो आर्टिकल 8 टू 20 जो है उसके ऊपर पूरा उतरते हों। अगर ऐसा नहीं है तो फिर ऐसे नाम वैलिड नाम नहीं कहलाएंगे। इसी तरीके से।
1930 के बाद हमने ये देखा कि आर्टिकल 13 ए उसको फॉलो करना है, यानी कोई भी नाम 1930 के बाद अगर रखा गया है तो उसके लिए ज़रूरी है कि जिस स्पेसिमन का नाम रखने हम जा रहे हैं उसकी डिस्क्रिप्शन भी दी जाए और उसके जो करेक्टर्स हैं उसका कंपैरिजन किया जाए। अगर डिस्क्रिप्शन नहीं देंगे तो उस सूरत के अंदर ये नाम वैलिड नाम नहीं कहलाएगा। अब यहाँ पे एक और इंपॉर्टेंट बात कि अगर कोई नाम किसी हाइब्रिड को दे दिया जाए और बाद में ये पता चले कि ये कोई स्पीशीज नहीं है बल्कि ये तो हाइब्रिड है, क्योंकि जो हाइब्रिड होते हैं ये इंडिविजुअल्स होते हैं, ये पॉपुलेशन नहीं होते, इस वजह से इसको बायोलॉजिकल टैक्सा कंसीडर नहीं किया जाता। अब ये बात बड़ी इंपॉर्टेंट है कि आर्टिकल 1B3 इसके मुताबिक ऐसा नाम जो कि हाइब्रिड को दे दिया जाए ये होमोनिमी के लिए तो अवेलेबल हो सकता है लेकिन साइनोनिमी के लिए अवेलेबल नहीं हो सकता। ये बात दोबारा से मैं रिपीट कर रहा हूं कि अगर एक नाम किसी हाइब्रिड को दे दिया जाए तो आर्टिकल 1B3 के मुताबिक ये नाम होमोनिमी के लिए तो यूजफुल हो सकता है लेकिन साइनोनिमी के लिए ये यूजफुल नहीं है। उसके साथ साथ जब एक नाम किसी हाइब्रिड को दे दिया जाता है और बाद में मालूम होता है कि ये कोई स्पीशीज नहीं थी बल्कि ये एक हाइब्रिड है, तो अब जिन स्पीशीज से ये हाइब्रिड बना है, यानी इस हाइब्रिड के जो पेरेंट्स हैं, जो पेरेंटल स्पीशीज हैं, हाइब्रिड का नाम इनकी जो पेरेंटल स्पीशीज हैं दोनों में से किसी भी स्पीशीज को इस हाइब्रिड का नाम नहीं दिया जा सकता। ये बात भी दोबारा से रिपीट की जा रही है कि अगर एक नाम हाइब्रिड को दे दिया जाए, बाद में पता चले कि ये जो हाइब्रिड है ये कोई स्पीशीज नहीं है बल्कि ये एक से ज़्यादा स्पीशीज का मिक्सचर है, तो इस हाइब्रिड का जो नाम है इस मिक्सचर के अंदर जो दो स्पीशीज मौजूद हैं इन पेरेंटल स्पीशीज को हाइब्रिड का नाम नहीं दिया जा सकता। अब हम बात करते हैं कि साइनोनिम से क्या मुराद है। अगर एक नाम हम एक से ज़्यादा, एक हमारे पास चीज़ है उसको एक से ज़्यादा नाम दे दिए जाएं तो ये जो फिनोमिना है इसको साइनोनिमी और ऐसे नाम्स को साइनोनिम्स कहते हैं। यानी एक ही चीज़ है उसके एक से ज़्यादा नाम हमने रख दिए हैं। अब इसमें से वो नाम जो पहले रखा गया उसको सीनियर साइनोनिम कहेंगे और ऐसा नाम जो बाद में रखा गया उसको हम जूनियर सिनोनिम्स कहेंगे। इसी तरीके से अगर एक ही नाम एक से ज़्यादा टैक्सा के लिए रख दिया जाए तो ये जो कंडीशन है इसको हम होमोनिमी कहते हैं। इसी तरीके से इसमें जो नाम पहले रखा जाए उसको सीनियर होमोनिम और जो बाद में रखा जाए उसको हम जूनियर होमोनिम कहते हैं। अब अगर हम साइनोनिम्स की बात करें, साइनोनिम्स हमने कहा कि अगर एक ही चीज के लिए एक से ज्यादा नाम रखे जाएं तो उसको हम साइनोनिम्स कहते हैं। साइनोनिम्स की दो टाइप्स हैं। पहली टाइप है ऑब्जेक्टिव साइनोनिम और दूसरी type subjective synonym. Objective synonym से मुराद है कि the name that objectively refer to the same thing, यानी इसके अंदर अगर ऑब्जेक्टिवली हम एक ही चीज के दो नाम रखें, इसके अंदर हम एक ही जो इमेज है या एक ही जो इलस्ट्रेशन है या एक ही जो स्पेसिमन है उसको हम सामने रखें तो इस किस्म का जो साइनोनिम है इसको ऑब्जेक्टिव साइनोनिम कहेंगे। लेकिन अगर ऐसा हो कि जो नाम रखा गया है ये डिफरेंट स्पेसिमेंट्स की बेस के ऊपर रखा गया हो तो इस सूरत के अंदर इस नाम को हम सब्जेक्टिव साइनोनिम कहेंगे। इसकी एग्जांपल हम प्रॉग हॉर्न की एग्जांपल्स की यहाँ पे डिस्क्रिप्शन देते हैं कि जो प्रॉग हॉर्न है, प्रॉग हॉर्न का जो पहला नाम था वो एंटीलोकार्पा एंटीफ्लेक्सा था, यानी इसका एक नाम एंटीलोकार्पा एंटीफ्लेक्सा है, जबकि दूसरा इसका जो नाम रखा गया था वो एंटीलोकार्पा अमेरिकाना था। अब ये जो दोनों नाम थे ये डिफरेंट स्पेसिमेंट्स की बेस के ऊपर रखे गए थे।
अब इसमें से ये बात देखने में आई कि इसके अंदर जो एंटीलोकार्पा एंटीफ्लेक्सा जो नाम रखा, ये बेसिकली एक स्पेसिमन जो कि एक अनयूजुअल स्पेसिमन था और ये स्पेसिमन एंटीलोकार्पा अमेरिकाना से बिलोंग करता था, लेकिन जो है इसके अंदर कुछ डिफरेंसेस थे। इस वजह से जब एक एक्सपर्ट ने इसको देखा तो उसे ये लगा कि ये शायद डिफरेंट स्पीशीज है, लिहाजा इसने इसका नाम एंटीलोकार्पा अमेरिकाना के बजाय एंटीलोकार्पा एंटीफ्लेक्सा रखा। तो जो ऑब्जेक्टिव साइनोनिम है, ऑब्जेक्टिव साइनोनिम के अंदर एक ही चीज़ का के डिफरेंट नाम ऑब्जेक्टिवली रखे जाते हैं, जबकि जो सब्जेक्टिव साइनोनिम है इसके अंदर डिफरेंट स्पेसिमेंट्स को डिफरेंट नाम दिए जाते हैं और ये किसी अनयूजुअल जो चेंज है स्पेसिमेन के अंदर उसकी वजह से हो सकता है।